दोस्तों स्वागत है आप सबका फिर से एक और नई वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग Probability के अंडर Poisson Distribution को डिस्कस करेंगे। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने Binomial Distribution कवर कर लिया था, तो अगर आपने वाला वीडियो नहीं देखा है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाकर के Binomial Distribution को भी देख लीजिए। क्योंकि क्या होता है कि जो Binomial Distribution और Poisson Distribution है दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं डिस्क्रीट probability distribution के अंडर में, और दोनों के जो फीचर्स होते हैं वो भी काफ़ी हद तक सिमिलर होते हैं। कुछ पॉइंट होते हैं डिफरेंस के जो हम लोग अभी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अब देखिए, जैसे Binomial Distribution जब हमने डिस्कस किया था, तो अगर आपने मेरा वाला वीडियो देखा है Binomial Distribution वाला, तो उसमें मैंने बताया था कि हम लोग इसको कब अप्लाई करते हैं, जब हमारे एन यानी कि नंबर ऑफ ट्रायल्स वो जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं, ठीक है, नंबर ऑफ ट्रायल्स जो होते हैं वो हमारे लार्ज होते हैं, तब हम लोग इसको यूज़ करते हैं। और दूसरी चीज़ जो हमारे वो होंगे, क्या कहते हैं, सक्सेस के, मतलब जो हमारे आउटकम निकल करके आ रहे हैं वो होते हैं डाइकोटोमस, मतलब हमको दो तरीके के इसमें आउटकम देखने को मिलते हैं। एक होता है हमारा P जो कि होता है Probability ऑफ सक्सेस, और दूसरा होता है Q, probability of failure. तो ये कुछ फीचर्स हम लोगों ने वहाँ पर Binomial Distribution के देखे थे। तो इसी तरीके से हम लोग Poisson Distribution को भी डिस्कस करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं इसके बेसिक से। अब देखिए, जैसे Binomial Distribution बर्नौली ने दिया था, तो इसीलिए हम लोग उसको bernoulli trial के नाम से भी जानते हैं, bernoulli distribution के नाम से भी जानते हैं और Binomial Distribution के नाम से भी जानते हैं। उसी तरीके से जो Poisson Distribution है वो दिया था एक फ्रेंच मैथमेटिशियन साइमन पॉइजन ने, तो इसीलिए हम लोग इसको Poisson Distribution के नाम से जानते हैं। ये इन्होंने डेवलप किया था। इसके बाद यहाँ पर ये सेकेंड पॉइंट में बोला है it is a positively skewed discrete distribution. अब देखिए, पॉजिटिवली स्क्यूड डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब होता है कि अगर इसके कर्व की अगर हम बात करें तो इसका जो स्क्यूनेस होगा वो कुछ इस तरीके से होगा, मतलब जो इसकी टेल होगी वो राइट साइड में स्ट्रेच हो जाएगी, यानी कि यहाँ पर मीन की जो वैल्यू होगी वो सबसे ज़्यादा बड़ी होगी, उसके बाद फिर मीडियन होगा हमारा, उसके बाद फिर मोड होगा। तो ये होता है पॉजिटिव स्क्यूनेस। अब डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है, इसका मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो probability distributions होते हैं इनके अंदर में दो तरीके से हम लोग इसको बांटते हैं, एक होता है डिस्क्रीट, दूसरा होता है कंटिन्यूअस। डिस्क्रीट के अंदर में हम लोग Binomial Distribution को पढ़ते हैं, जो कि मैंने पिछले वीडियो में कवर करा दिया था आपका। उसके बाद यहाँ पर दूसरा आता है Poisson Distribution, और कंटिन्यूस के हम कंटिन्यूस Distribution के अंदर हम लोग पढ़ते हैं Normal Distribution को। तो यहाँ पर जो Probability ये Poisson Distribution होता है, ये Poisson Distribution discrete probability distribution के अंडर में आता है, और ये कैसा होता है, ये पॉजिटिवली स्क्यूड डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन होता है। अब देखिए, जो मैंने यहाँ पर पॉइंट्स लिखे हुए हैं, ये पॉइंट्स स्पेसिफिकली आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व करने में हेल्प करेंगे। मतलब वहाँ पर आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली पूछ लेता है कि ये जो Poisson Distribution है किस तरीके का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, तो वहाँ पर आपको ये छोटे-छोटे पॉइंट्स याद होने चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कि इसमें से प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलता है Poisson Distribution से। वहाँ पर आपसे वो बेसिक्स पूछेंगे कि क्या होता है ये, क्या इसका फॉर्मूला है, जो फॉर्मूले में चीज़ें दी हैं वो क्या डिनोट कर रही है, क्योंकि इसका जो सॉल्व करने का तरीका है वो आप बिना कैलकुलेटर के करने में आपको बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी होती है, इसीलिए कई एग्जाम्स में ये नहीं पूछा जाता है Poisson Distribution.
इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर देखिए, नेक्स्ट पॉइंट और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर, it is applied when the value of P यानी कि probability of success is very small and N is very large. अब अगर आपको याद हो binomial distribution में, अभी मैंने स्टार्टिंग में भी आपसे बोला, तो जो binomial distribution था वहाँ पर जो हमारे एन होते हैं वो लार्ज होते हैं, ठीक है, एन हमारे लार्ज होते हैं। और लार्ज में भी हम लोगों ने जो क्वेश्चंस डिस्कस किए थे वहाँ पर binomial distribution वाले वीडियो में, वो 10, 15, 20, 30 इस तरीके से दिए हुए थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या दिया हुआ है, जो Poisson distribution है ये तब अप्लाई होता है जब जो हमारा एन है वो बहुत ज़्यादा लार्ज हो जाए, और जनरली ये देखा जाता है कि जो एन होता है Poisson distribution में वो ग्रेटर देन 50 होता है। मतलब जैसे ही हमारा एन जो होगा वो ग्रेटर देन 50 होगा तो वहाँ पर बेस्ट पॉसिबल वे आपके लिए जो रहता है वो Poisson distribution को अप्लाई करना रहता है, क्योंकि बाइनोमियल वहाँ पर थोड़ा फेल हो जाता है। दूसरी चीज़ यहाँ पर जो दूसरा इसको पॉइंट कवर कर रहा है वो ये है कि Probability ऑफ सक्सेस जो होगी वो बहुत स्मॉल होगी। मतलब यहाँ पर जब आप पी निकालेंगे तो पी जो आपकी होगी वो या तो 0.01, 0.001 इस तरीके से निकल करके आएगी। तो यहाँ पर जो Probability ऑफ सक्सेस होगी वो काफ़ी स्मॉल होगी और एन जो होगा वो काफ़ी लार्ज होगा, तो उस केस में आप अप्लाई करेंगे Poisson distribution को। अब हम बात कर लेते हैं इसके फॉर्मूले की। तो फॉर्मूला देखिए यहाँ पर वैसी binomial distribution की तरह लिखा हुआ है, तो ये है पी आर यानी कि probability of success R success, ठीक है, probability of R success in N number of trials. और उसके बाद दिया हुआ है M raise to the power R multiplied by E raise to the power minus M whole divided by R factorial. अब ये देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें डिनोट हो रही हैं यहाँ पे। तो ये जो पी आर है इसको मैंने आपको अभी बताया कि Probability ऑफ सक्सेस डिजायर्ड, या फिर आप इसको बोल सकते हैं probability of R success desired, ठीक है, probability of R success desired. R यहाँ पर क्या है, ये है नंबर ऑफ सक्सेस डिजायर्ड जो कि आपका होगा 0 1 2 3 से लेकर के इन्फिनिटी तक। तो यहाँ पर आर की जो आपको रेंज दी है वो 0 से लेकर के इन्फिनिटी के बीच में होती है। उसके बाद एम जो यहाँ पर दिया हुआ है उसका मतलब होता है मीन ऑफ Poisson distribution, जो कि बराबर होता है एन मल्टीप्लाइड बाई पी के। जैसे जब हम binomial distribution कर रहे थे तो binomial distribution में हमारा जो मीन होता था, ठीक है, binomial distribution में जो हमारा मीन होता था वो होता था म्यू, ठीक है, उसको हम लोग डिनोट करते थे म्यू से, और वो होता था एन पी, वो भी एन पी होता था। यहाँ पर भी एन पी है, बस यहाँ पर डिनोट हम लोग कर रहे हैं इसको एम से। तो जो यहाँ पर आपको एम दिख रहा है वो और कुछ नहीं, वो मीन है Poisson distribution का। और ई की जो वैल्यू होती है वो एक कांस्टेंट होता है जिसकी वैल्यू होती है 2.7183, ठीक है, ई की वैल्यू कांस्टेंट होगी, वो होगी 2.7183। अब यहाँ पर ये हम लोगों ने वो देख लिया कि क्या फॉर्मूला होता है। दूसरी चीज़ हम लोग यहाँ पर ये डिस्कस कर लेते हैं कि मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होंगे Poisson distribution के अंडर। तो मीन की बात अभी हम लोगों ने पहले ही कर ली। मीन का मतलब होता है एम, जिसको हम नोट करते हैं एम से, और ये होता है बराबर एन मल्टीप्लाइड बाई पी, यानी कि number of trials multiplied by probability of success.
उसके बाद स्टैंडर्ड डेविएशन, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर डाइकोटोमस की बात नहीं हो रही, जैसे डाइकोटोमस में हम लोग पी और क्यू दोनों लेते थे, तो Binomial Distribution में जो होता था, Binomial Distribution में जो मीन होता था हमारा, जिसको हम डिनोट करते थे म्यू से, वो होते था एन पी, और यहीं पर स्टैंडर्ड डेविएशन जो होता था वो हो जाता था हमारा under root of N P Q, ठीक है। उसी तरीके से जब Poisson distribution में हम आएंगे तो यहाँ पर हमारा मीन जो होगा वो एम से डिनोट होगा और वो होगा N multiplied by P. Standard deviation में थोड़ा सा चेंज हो जाता है, वो हो जाता है under root of N P. तो ये आपको याद करने की ज़रूरत है, आप इसको याद करिए इस फॉर्मूले को, क्योंकि कई बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपसे डायरेक्टली पूछ लेता है कि mean of Poisson distribution will be equal to, तो आपको चार ऑप्शन दे देगा, तो आपको ये पता होना चाहिए कि क्या क्या होगा, मीन क्या होगा, स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होगा Poisson distribution का। इसके बाद हम एक क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन जैसा आपको दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे 2% of the bulbs produced in a factory turn out to be defective. एक फैक्ट्री है जहाँ पर बल्ब्स को वो लोग मैन्युफैक्चर करते हैं, जितने बल्ब वो लोग मैन्युफैक्चर करते हैं उसमें से 2% जो है वो डिफेक्टिव निकल जाते हैं। इसके बाद बोला है what is the probability that a shipment of 200 bulbs, उन्होंने एक शिपमेंट भेजा 200 बल्ब का, विल कंटेन एग्जैक्टली 5 डिफेक्ट्स। तो यहाँ पर हमसे पूछा है कि जो उन्होंने बल्ब का शिपमेंट भेजा है 200 का, उसमें क्या चांसेस हैं कि उसमें एग्जैक्टली 5 डिफेक्टिव पीस निकलेंगे। Also find mean and standard deviation. अब देखिए कैसे आपको उसको अप्रोच को लेकर के चलना है। यहाँ पर देखिए अगर आप, तो यहाँ पर दो बल्ब्स मैन्युफैक्चर जब आप कर रहे हैं, तो मतलब जितने बल्ब्स आप मैन्युफैक्चर कर रहे हैं उसमें से 2% जो है वो डिफेक्टिव निकले जा रहे हैं। तो यहाँ पर अगर हम एन की बात करें सबसे पहले, तो एन हमारा क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ ट्रायल्स। तो आपको कितने बल्ब्स के शिपमेंट में पूछ रहा है, तो 200 में पूछ रहा है, तो यानी कि एन आपका हो जाएगा यहाँ पर 200। उसके बाद आर देखिए क्या होगा, आर हमारा होता है नंबर ऑफ सक्सेस डिजायर्ड। तो हमको यहाँ पे कितने बल्ब्स का चेक करना है कि वो डिफेक्टिव है, तो 5 बल्ब्स का हम लोगों को ये चेक करना है कि वो डिफेक्टिव है, तो आर होगा हमारा 5, ठीक है। एन हो गया हमारा 200, आर हो गया हमारा 5। अब यहाँ पर हमको निकालना है पी, तो पी कैसे निकलेगा, अब देखिए Probability ऑफ सक्सेस, पी का मतलब होता है probability of success in a single trial. तो अगर आपके ये जो जैसे ये यहाँ पे देखिए दिया हुआ है 2% of the bulb produce in factory turn out to be defective, तो टोटल आपके जितने भी बल्ब प्रोड्यूस हो रहे हैं उनमें 2% आपके डिफेक्टिव निकल रहे हैं और आपको चेक करना है 5 डिफेक्टिव होंगे, तो इसका मतलब Probability ऑफ सक्सेस होगी यहाँ पर 2% की, ठीक है। तो 2% का मतलब होगा 2/100, तो ये हो जाएगा 0.02। तो हमने एन निकाल लिया, हमने आर निकाल लिया और हमने पी निकाल लिया। अब हमको जो फॉर्मूला दिया हुआ है वो क्या है, यहाँ पर फॉर्मूला हमको दिया हुआ था P R is equals to M to the power R multiplied by E to the power minus M और whole divided by R factorial. तो हमने एन निकाल लिया, आर निकालिया और पी निकाल लिया। अब देखिए एम यहाँ पर दिया हुआ है, एम का मतलब क्या होता है, मीन होता है, तो वो कैसे निकलता है, एन मल्टीप्लाइड बाई पी। तो एन मल्टीप्लाइड बाई पी आप जब करेंगे तो ये हो जाएगा 200, यानी कि एन मल्टीप्लाइड बाई पी यानी कि 0.02। तो ये मीन जो आपका निकल करके आएगा वो हो जाएगा 200 मल्टीप्लाइड बाई 0.02, तो ये होगा 4। तो एम हमने निकाले, m is equals to 4। अब हम इसमें वैल्यूज़ को पुट कर देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, एम की जगह पे हम लिखेंगे 4, आर की जगह पे हम लोग लिखेंगे 5 मल्टीप्लाइड बाई ई की वैल्यू थी 2.7183 to the power minus M, तो माइनस एम की जगह पे माइनस फोर लिख दें हम लोग, और नीचे है आर फैक्टोरियल यानी कि 5 फैक्टोरियल। अब इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो ये आपका हो जाएगा 4 की पावर 5, तो 4 की पावर 5 का मतलब है यहाँ पर 1024 मल्टीप्लाइड बाई 2.7183, तो 2.7183 माइनस फोर लगाए तो इसको हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं वो डिवाइड में, तो इसका रेसिप्रोकल कर देंगे तो ये हो जाएगा 2.7183 टू दी पावर 4, क्योंकि माइनस लगा था तो हम लोगों ने इसको रेसिप्रोकल करके इसका माइनस रिमूव कर दिया। अब नीचे देखिए 5 फैक्टोरियल, तो इसका मतलब होगा 5 into four into three into two into one. तो इसको अगर आप और सॉल्व करें तो ये आपका निकल करके आएगा 1024, 1024, और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपकी जो वैल्यू आएगी ये होगी 0.0183। ठीक है, जब आप इस, इस पोर्शन को सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा 0.0183। और नीचे देखिए क्या हो जाएगा five four twenty, twenty three sixty, sixty into two one twenty, तो ये आपका हो जाएगा 120। और इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर निकल करके आएगा यहाँ पर 0.156। तो जो 200 बल्ब की शिपमेंट भेजी गई है उसमें एग्जैक्टली 5 जो बल्ब हैं वो डिफेक्टिव होने के क्या चांसेस हैं, तो उसके चांसेस हैं 0.156। तो हम लोगों ने इसकी Probability निकाली। अब हम लोग इसके बाद मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन देख लेते हैं। तो देखिए मीन हम लोगों ने ऑलरेडी निकाल लिया, तो m is equals to four ये हमारा मीन था, तो ये हम लोगों ने ऑलरेडी निकाल लिया। स्टैंडर्ड डेविएशन की अगर हम बात करें तो स्टैंडर्ड डेविएशन होता है under root of N P, तो ये हो जाएगा आपका अंडर रूट ऑफ 4, तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये निकल करके आएगा 2, यानी कि स्टैंडर्ड डेविएशन हो जाएगा हमारा 2, और मीन हमने ऑलरेडी निकाल लिया तो वो है 4। तो मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन भी हम लोगों ने इस क्वेश्चन का सॉल्व कर लिया। तो ये हम लोगों ने पूरा Poisson distribution कर लिया है। कोई भी तरीके का डाउट हो इस टॉपिक से रिलेटेड तो आप CMENT करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पर आपको जो आपका रिप्लाई होगा वो कर दूंगा। और बाकी अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको LIKE करना मत भूलिएगा और channel को SUBSCRIBE कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.